हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Archana. Welcome to my channel foodship. आज की recipe है मटर पनीर की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब recipe है। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए बनाते हैं इसे।
मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में पाँच से छः चम्मच तेल गरम करें। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे जीरा, तेज़पत्ता और खड़ा लाल मिर्च। कुछ सेकंड्स के लिए इसे भून लें। उसके बाद इसमें तीन मीडियम साइज़ के प्याज को एकदम बारीक काट कर डाल दें और इसे हल्का सुनहरा कर लें। इसे बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस इसे हल्का सुनहरा करना है। देखिए, इस तरीके से ये हल्का सुनहरा हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और लाल मिर्च पाउडर स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अब इसे दो से तीन minute medium to high flame पर लगातार चलाते हुए भून लें। दो से तीन मिनट तक इसे मैंने भून लिया है। अब इस मिक्सचर को हम एक ग्राइंडर में निकाल लेंगे और दो से तीन चम्मच मसाला हम पैन में ही छोड़ देंगे। अब इसमें डालेंगे एक कप हरा मटर और थोड़ा सा पानी डाल दें। अब इसे ढककर हम इसे हल्का सॉफ्ट होने देंगे। जब तक कि मसाले ठंडे हो रहे हैं उसे ग्राइंड भी करना है। अब इसे पाँच मिनट धीमी आंच पर छोड़ दें। पाँच मिनट हो चुका है, मटर भी जो है सॉफ्ट हो चुका है। अब ये जो हमने मसाले पीस कर रखे हैं उसे इसमें डाल दें। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच दही। दही डालने से मटर पनीर का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा हो जाता है। अब इसमें डाल दें एक चम्मच कसूरी मेथी। इसे दो से तीन minute medium to high flame पर भून लें। अब इसमें डालेंगे करीब आधा कप दूध। अब इसमें पानी डाल दें। पानी आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी के हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं, कम या ज़्यादा डालकर। इसमें करीब एक गिलास यानी एक कप पानी डाला है मैंने और आधा कप दूध डाला है। अब इसमें डाल देंगे हम 250 ग्राम पनीर। पनीर को आप अपने मनचाहे आकार में छोटे या बड़े टुकड़े में काट सकते हैं। इसे बहुत हल्के हाथों से थोड़ा सा मिक्स कर लें।
अब इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ दें। दो से तीन मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था। देखिए, मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच बटर। बटर डालने से ग्रेवी की थिकनेस बहुत अच्छी रहती है और ग्रेवी में भी बहुत अच्छा साइन रहता है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती बारीक काट कर और अच्छी तरह मिक्स कर लें। देखिए, मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप रोटी, नान, पराठे या पूड़ी के साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। इसका टेस्ट जो है वो मार्केट के मटर पनीर से भी अच्छा लगता है। तो उम्मीद करती हूँ recipe आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.